नमस्कार दोस्तों, Lalit Jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बात करेंगे साल के पहले chndr grehn की, जो कि पड़ रहा है 10 जनवरी 2020 को। क्या सूतक काल रहेगा और क्या सही समय रहेगा, ये आज के वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, ये ग्रहण रहेगा 10 जनवरी 2020 को, दिन रहेगा शुक्रवार और समय रहेगा 10 जनवरी को रात को दस बज के सैंतीस मिनट से 11 जनवरी को सुबह दो बजकर बयालीस मिनट तक। तो ऐसा हम बोल सकते हैं कि ये ग्रहण 10 जनवरी की रात से शुरू होगा और 11 जनवरी की सुबह दो बजकर बयालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, ये तो था सही समय। अब सूतक के बारे में बात करते हैं कि जो सूतक काल रहेगा वो देखिए 12 घंटे पहले और 12 घंटे बाद तक रहता है। इसका मतलब ये है कि जब ये ग्रहण 10 जनवरी को रात को दस बज के सैंतीस मिनट तक रहेगा तो लगभग दस साढ़े दस बजे के आसपास मंदिर बंद हो जाएंगे 10 जनवरी को सुबह, और 11 जनवरी को क्योंकि ये दो बज के बयालीस मिनट तक पड़ रहा है तो सुबह मंदिर नहीं खुलेंगे, यानी कि शाम की ही पूजा होगी। आप इस दिन क्या कर सकते हैं कि अपने घर के मंदिर को ग्रहण खत्म होने के बाद अच्छे तरीके से साफ करें और गंगा जल का छिड़काव कर सकते हैं घर में और अच्छे से घर को साफ कर सकते हैं। ग्रहण के समय देखिए, क्योंकि ग्रहण रात का रहेगा तो ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। फिर भी अगर आपका कुछ भोजन है या आप इस समय भोजन करते हैं तो उसमें आप ग्रहण शुरू होने से पहले, सूतक शुरू होने से पहले ही तुलसी के पत्ते कुछ तोड़कर रख लें और उन्हें अपने खाने में या जो भी आपका खाना या पीने का सामान है उसमें डालकर रख लें। देखिए, इस दिन chandarma रहेंगे मिथुन राशि में और ये जो ग्रहण है ये कर्क राशि के लिए परेशानी देगा। इसमें मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि कर्क राशि के लोगों को क्या परेशानियां होंगी और उन्हें क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तो दोस्तों, ये हमने वीडियो में बात करी कि chndr grehn किस समय रहेगा, सूतक क्या काल रहेगा। इस वीडियो को आप शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त और रिश्तेदार सही समय और सूतक काल जान सकें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।